हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं relation between linear velocity and angular velocity. ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं relation between linear velocity and angular velocity. देखिएगा क्या रिलेशन है, v vector is equals to omega vector cross r vector. कुछ इस तरह से डिफाइन किया गया है इनके रिलेशन को, v vector is equals to omega vector cross r vector. बिल्कुल देख सकते हैं क्रॉस प्रोडक्ट की हेल्प से यहाँ पर इनको डिफाइन किया गया है। एक डायग्राम के थ्रू समझिएगा इसको, क्या कंडीशन होगी सर्कुलर मोशन के लिए। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक रेडियस वेक्टर होता है जो कि रेडियली होता है, एक वेलोसिटी वेक्टर होता है जो कि टेंजेंशियल होता है, एक होता है ओमेगा वेक्टर जो कि इस प्लेन के परपेंडिकुलर होता है और उसकी direction along the axis of rotation होती है। ये चीज आपको पता है ऑलरेडी। तो कहीं ना कहीं ये जो रिलेशन है इससे हम यहाँ पर देख सकते हैं कि कैसे यहाँ पर वी का वेक्टर का डायरेक्शन आता है यहाँ पर। ठीक है, तो आपको पता ही, रूल पता ही होगा यहाँ पर, राइट हैंड थंब रूल से कैसे अपन डायरेक्शन यहाँ पर पता करते हैं। ठीक है ना, देखिए यहाँ पर दो फिजिकल क्वांटिटीज है, इनको क्रॉस प्रोडक्ट करा रखा है। तो पहले वाली क्वांटिटीज की तरफ अपने को अपनी फिंगर्स को पुट करना होता है, उसके बाद कर्ल करना होता है सेकंड वाली क्वांटिटीज की तरफ। Put your finger in the direction of first quantity and curl your finger in the direction of second quantity. और जो थंब होगा वो आपको डायरेक्शन देने वाला है यहाँ पर रिजल्टेंट की, यानी कि वी वेक्टर की। करके देखते हैं। सबसे पहले अपनी फिंगर्स को अपन ओमेगा वेक्टर की डायरेक्शन में पुट करते हैं, लीजिए। उसके बाद कर्ल करेंगे अपन सेकंड क्वांटिटी बोले तो आर वेक्टर की डायरेक्शन में, तो ओमेगा क्रॉस आर. तो यहाँ पर जो थंब हुआ क्या ये टेंजेंशियली आया, देखिएगा ओमेगा क्रॉस आर, क्या ये टेंजेंशियली आ रहा है यहाँ पर, क्लियर, ओमेगा क्रॉस आर। तो इस तरह से यहाँ पर वी वेक्टर की डायरेक्शन हमको मिल रही है। तो इस तरह से हम क्रॉस प्रोडक्ट की हेल्प से यहाँ पर बता सकते हैं कि वी वेक्टर की डायरेक्शन क्या होगी। तो this is the condition for circular motion. Omega के लिए यहाँ पर वी और आर के बीच का एंगल कितना होना चाहिए, 90 डिग्री होना चाहिए। I think ये चीज क्लियर हुई होगी आपको। ठीक है, तो ये एक वेक्टर फॉर्म हुई इनके रिलेशन के लिए। अब बात कर लेते हैं स्केलर फॉर्म के लिए, क्योंकि सर्कुलर मोशन में वो भी काम आने वाली है। ये तो पता है आपको कि v, omega और आर इन तीनों के बीच का एंगल कितना होता है, 90 डिग्री होता है। तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होते हैं, ठीक है ना, तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन में इस तरह से ये होते हैं। तो देखिएगा स्केलर फॉर्म में बात करते हैं, तो अगर इसको ओपन करता हूं मैं तो ओमेगा क्रॉस आर डॉट, यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट को आप ओपन करते हैं तो क्या आएगा, साइन थीटा आएगा। तो क्या हो जाएगा, v is equals to omega r sine theta, v is equals to omega r sine theta. बात करते हैं एंगल की, तो एंगल तो 90 डिग्री है, किसके बीच का, ओमेगा और आर के बीच का, तो साइन 90 लिखा जा सकता है। साइन 90 का वैल्यू कितना, 1। तो v is equals to क्या हो जाएगा, ओमेगा आर। और ये एक इंपॉर्टेंट रिलेशन है, आपको ध्यान रखना है, v is equals to omega r, this is the scalar form. ये रिलेशन है यहाँ पर linear velocity v and angular velocity omega के बीच का। वेक्टर फॉर्म और स्केलर फॉर्म दोनों ही इंपॉर्टेंट है, आपको दोनों ही याद रखना है। इस वेक्टर फॉर्म का ऑर्डर को मिस मत कर देना, ओमेगा क्रॉस आर ही है ये, ठीक है ना, क्लियर हुआ। चलिए, तो यहाँ पर कुछ वेक्टर फॉर्म अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना है। स्केलर फॉर्म में अगर फॉर्मूला यूज करना होता है तो आप v equals to omega r या v equals to r omega, इस तरह से आप ये फॉर्मूला स्केलर फॉर्म में यूज कर सकते हैं। क्लियर हुआ। चलिए थोड़ा फील लेने की कोशिश करते हैं यहाँ पर कि कैसे किस तरह से चीजें रिलेट कर रही है इन तीनों क्वांटिटीज के लिए। तो मैं बोलता हूँ कि लेट सपोज आर कांस्टेंट है, अगर यहाँ पर आर कांस्टेंट हो जाएगा तो क्या रिलेशन होगा वी और ओमेगा का? हम बोल सकते हैं कि जो ओमेगा होगा या जो वी होगा एक दूसरे के प्रोपोर्शनल होंगे, v directly proportional to omega. समझिएगा इसको। एक कार लेते हैं, एक कार इस तरह से चल रही है किसी रोड पर, इस तरह से रोड पे चल रही है, आप रोड साइड खड़े हुए हैं, ठीक है। अब आपने कार को देखा, कार किसी स्पीड we के साथ चल रही है, ठीक है। अब आप कार को देख रहे हैं तो इस तरह से अपनी गर्दन को घुमा रहे हैं क्या, ठीक है। मैं बोलता हूँ कि जो मेरी लाइन ऑफ साइड है, जिससे मैं इस तरह से कार को देख रहा हूँ, इस लाइन ऑफ साइड को मैं अपना पोजीशन वेक्टर बोल देता हूँ। तो क्या इस तरह से पोजीशन वेक्टर ट्रेवल कर रहा है? जैसे जैसे कार आगे चल रही है, क्या पोजीशन वेक्टर इस तरह से ट्रेवल कर रहा है? तो क्या कहीं ना कहीं एंगुलर पोजीशन इस तरह से वेरी कर रही है? तो याद कीजिए एंगुलर वेलोसिटी की definition, the rate of change of angular position with respect to time, rate of change of angular position with respect to time. तो क्या यहाँ पर एंगुलर पोजीशन टाइम के साथ वेरी कर रही है क्या? यस, अगर यहाँ पर एंगुलर पोजीशन टाइम के साथ वेरी कर रही है तो we can say कि यही तो ओमेगा हुआ, ठीक। तो इस तरह से अगर मुझे गर्दन घुमानी पड़ रही है, एंगुलर पोजीशन इस तरह से चेंज हो रहा है, तो we can say कि यही तो क्या है, ओमेगा है। क्लियर हुआ ये चीज? तो अगर कार इस तरह से लीनियरली we speed से चल रही है तो कहीं ना कहीं मुझे इस तरह से अपनी गर्दन घुमानी पड़ी, तो कहीं ना कहीं मुझे ओमेगा यहाँ पर मिलने वाला है। जब गर्दन घुमानी पड़ रही है तो कहीं ना कहीं मुझे ओमेगा यहाँ पर मिलने वाला है, क्योंकि एंगुलर पोजीशन यहाँ पर चेंज हो रही है। अब एक काम करते हैं कि इसकी स्पीड बढ़ा देते हैं, कार की स्पीड को बढ़ा देते हैं, तो क्या मुझे अपनी गर्दन तेज स्पीड से घुमानी पड़ेगी? क्या मेरी गर्दन घुमाने की रेट बढ़ गई? ठीक है, क्लियर हुआ। तो यहाँ पर rate of change of angular position भी क्या हो गया होगा, बढ़ गया होगा, और यही तो ओमेगा था, इसका मतलब ओमेगा भी बढ़ गया होगा। क्लियर? तो जैसे आप वी बढ़ाते हैं तो ओमेगा भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। कब? जब आर क्या है, कांस्टेंट। I think ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। अब मान के चलिए और क्या रिलेशन हो सकता है, अज्यूम कीजिए कि अगर we constant हो जाए, वी अगर कांस्टेंट होता है तो ओमेगा और आर में क्या रिलेशन होगा, इनवर्स। तो यहाँ पर ओमेगा और आर में कैसा रिलेशन हो जाएगा, इनवर्स। इसको समझिएगा आप। फिर से गाड़ी इस तरह से, कार इस तरह से जा रही है, हम रोड साइड खड़े हुए हैं, तो इस बार कार की स्पीड को मैं कर देता हूँ कांस्टेंट। तो रोड साइड अगर मैं खड़ा हुआ हूँ तो मैंने कार को देखा तो इस तरह से अपनी गर्दन को घुमाया तो कुछ न कुछ ओमेगा मुझे मिला। अब एक काम करता हूँ, कुछ पीछे चला जाता हूँ, अच्छी खासी डिस्टेंस में पीछे चला जाऊंगा तो मुझे अपनी गर्दन को कुछ थोड़ा सा ही घुमाना पड़ेगा। फील्ड ऑफ व्यू खैर मेरा ज्यादा हो गया होगा, तो क्या मुझे तो अपनी गर्दन को थोड़ा सा ही घुमाना पड़ा? इसका मतलब जैसे ही मैंने डिस्टेंस बढ़ाई, कार की स्पीड सेम थी, जैसे ही मैंने अपनी डिस्टेंस बढ़ाई, कहीं ना कहीं क्या मुझे अपनी गर्दन कम घुमानी पड़ी? बोले तो ओमेगा क्या हो गया होगा, कम हो गया होगा। क्यों? क्योंकि rate of change of angular position क्या हो गई, कम हो गई। क्लियर हुआ? और अच्छे से समझिएगा, एरोप्लेन से समझिएगा इस चीज को आप। एरोप्लेन आपको पता है कि अच्छी खासी स्पीड से चलता है, जब वो एक अच्छी खासी हाइट पर है तो मैं उसको देखूंगा तो अपनी गर्दन को बस थोड़ा सा ही घुमाऊंगा। क्लियर हुआ? लेकिन अगर वही एरोप्लेन मेरे सर के जस्ट ऊपर से निकल जाए तो मुझे अपनी गर्दन को बिल्कुल फास्टली घुमाना पड़ेगा। बोले तो rate of change of angular position क्या बहुत ज्यादा हो जाएगी? तो we can say omega बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो जैसे डिस्टेंस कम हुई ओमेगा क्या हो गया, बढ़ गया। I think ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। ये कब, जब स्पीड क्या थी, लीनियर स्पीड क्या थी, कांस्टेंट, तब। तो ये रिलेशन है यहाँ पर। I think थोड़ा बहुत फील आ गया होगा आपको we, omega और आर को लेकर। क्लियर? आगे और भी केसेस है यहाँ पर, उनके बारे में हम चर्चा करते हैं, समझते हैं कि कैसे यहाँ पर ओमेगा, we और आर में एक रिलेशन आने वाला है। <clears throat> उसके लिए एक एनिमेशन देखिएगा।
कार जा रही है कुछ इस तरह से और मैं यहाँ पर खड़ा हुआ हूँ। कार इस तरह से गई, एकदम स्ट्रेट लाइन मोशन कर रही है कार, सीधी जा रही है और मैं इस तरह से खड़ा हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक कैमरा लगा रखा है, इसको आप ऑब्जर्वर मान सकते हैं या फिर खुद भी आप इसे कंसिडर कर सकते हैं कि आप ही यहाँ पर। क्लियर? अब आप इस कार को इस तरह से देख रहे हो तो क्या इस कार के मोशन को देखने के लिए आपको अपनी गर्दन को घुमाना पड़ा? नहीं। अगर आप अपनी गर्दन नहीं घुमा रहे हो तो क्या यहाँ पर कुछ रेट होगी, एंगुलर पोजीशन में चेंज की कुछ रेट है? नहीं। तो इसका मतलब ओमेगा क्या है यहाँ पर? जीरो। तो यहाँ पर कोई भी ओमेगा आपको देखने के लिए नहीं मिलने वाला। क्यों? क्योंकि वी वेक्टर, बात करें इस कार की वेलोसिटी कुछ इस तरह से, ठीक है, वी वेक्टर कुछ इस तरह से, इसकी जो वेलोसिटी है वो कुछ इस तरह से, देखिएगा ये रही है कार की वेलोसिटी we, ये कुछ इस तरह से है फॉरवर्ड डायरेक्शन में। और बात करें पोजीशन वेक्टर की, तो यहाँ से जो पोजीशन वेक्टर बनेगा क्या वो भी इस तरह से बनेगा? दोनों कोलीनियर होंगे, आर वेक्टर वी वेक्टर, क्या दोनों सेम लाइन में है? दोनों के बीच का एंगल जीरो डिग्री है। तो यहाँ पर इस कंडीशन में कोई भी सर्कुलर मोशन देखने के लिए नहीं मिलने वाला, कोई भी ओमेगा देखने के लिए नहीं मिलने वाला। क्लियर? तो यहाँ पर इस कंडीशन में आपको ओमेगा कितना नजर आएगा? जीरो। लेकिन अगर यही ऑब्जर्वर रोड साइड आ जाता है, बोले तो इस तरफ आ जाता है, रोड के दूसरी एक साइड आ जाता है, इसके पीछे ना होके इस तरफ आ जाता है, तो क्या कुछ ना कुछ इसको अपनी गर्दन को घुमाना पड़ेगा इस कार के मोशन को देखने के लिए? चलिए समझिएगा एक एनिमेशन के थ्रू। देखिएगा यहाँ पर ऑब्जर्वर रोड साइड आ चुका है, कार इस तरह से चल रही है किसी कांस्टेंट स्पीड we के साथ, तो क्या इसको कुछ ना कुछ अपनी गर्दन घुमाना पड़ा ऑब्जर्वर को? जब कार यहाँ पर पहुंच गई तो इस तरह से कुछ एंगल बना होगा। क्लियर? तो मान के चलते हैं यहाँ पर जो कार है ये किसी कांस्टेंट स्पीड से चल रही है, ये किसी कांस्टेंट स्पीड से चल रही है, और ये क्या रहा होगा यहाँ पर हमारा आर वेक्टर, और ये रहा है हमारे पास आर वेक्टर. क्लियर? तो यहाँ पर दोनों के बीच में एंगल कितना था? 90 डिग्री। ठीक है, अब इसको प्रैक्टिकली समझिए आप कि कार इस तरह से आई, आपके सामने से निकल के चली गई, तो जैसे दूर से आ रही थी आप अपनी गर्दन को धीरे धीरे घुमा रहे थे, जैसे आपके एकदम सामने आ गई आपने अपनी गर्दन को बड़ा फास्ट घुमाया, जैसे दूर चली गई आप अपनी गर्दन को क्या किया, थोड़ा स्लो कर दिया। इसका मतलब ओमेगा पहले कम था, फिर बिल्कुल जब सामने आ गई तो ओमेगा एकदम बढ़ गया, यानी कि आपकी गर्दन घुमाने की रेट बढ़ गई, और जब कार दूर चली गई होगी तो आपने ओमेगा वहां पर कम हो गया होगा। क्यों? क्योंकि गर्दन घुमाने की रेट भी क्या हो गई होगी, कम हो गई होगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जब ये 90 डिग्री का एंगल था, जब कार बिल्कुल करीब थी, तो यहाँ पर ओमेगा जो मिला वो कितना मिला, मैक्सिमम मिला। यहाँ पर जो एंगुलर वेलोसिटी मिली क्या मिली, मैक्सिमम मिली। और जैसे जैसे कार आगे जा रही है यहाँ पर पहुंच गया होगा हमारे पास कार का वेलोसिटी वेक्टर वी वेक्टर, और ये जो वेक्टर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर रेड कलर से जो बन रहा है, ये रहा होगा नया वाला आर वेक्टर. ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे जैसे कार आगे चली गई होगी ओमेगा यहाँ पर क्या हो गया होगा, डिक्रीज हो गया होगा, ओमेगा यहाँ पर डिक्रीज हो गया होगा। क्लियर क्या? देखिएगा यहाँ पर जो ओमेगा है वो डिक्रीज हो गया इस तरह से, ओमेगा यहाँ पर डिक्रीज हो गया। क्लियर?
एक और तरीके से समझ सकते हैं आप इसे, क्योंकि जस्ट अभी हमने देखा था कि अगर स्पीड कांस्टेंट है और अगर आर बढ़ता है तो ओमेगा कम हो जाएगा, क्योंकि दोनों में क्या था, इनवर्स रिलेशन। जैसे जैसे आर बढ़ा ओमेगा क्या हो जाएगा, अपने आप कम हो जाएगा। I think ये चीज क्लियर हो गई होगी आपको थोड़ा सा, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे सर आ, हमने तो देखा था कि आर वेक्टर वी वेक्टर के बीच का एंगल 90 डिग्री होगा तभी हम सर्कुलर मोशन देख सकते हैं, तो कहीं ना कहीं वो चीज सही है। अभी यहाँ पर हम ये वी वेक्टर नहीं लेने वाले, हम कुछ ना कुछ इसका कंपोनेंट लेंगे। देखिएगा यहाँ पर एंगल बनेगा, तो एंगल बनने पर इसके दो कंपोनेंट होंगे, ठीक है ना, दो कंपोनेंट होंगे। एक जो पहला कंपोनेंट होगा कुछ इस तरह से होगा, एक तो कंपोनेंट होने वाला है ये वाला, ठीक है, और एक कंपोनेंट होगा उसका ये वाला, ठीक। तो देखिए ये जो कंपोनेंट है आर वेक्टर के जो परपेंडिकुलर आ रहा है, वेलोसिटी का जो कंपोनेंट आर वेक्टर के परपेंडिकुलर आ रहा है, हम इसी वेक्टर की यहाँ पर बात करने वाले हैं, ठीक है ना, इसी वेक्टर की हम बात करेंगे। क्लियर हुआ ये चीज, ठीक। ये वाला ध्यान से देखिएगा, ये लीजिए, ये जो कंपोनेंट है वेलोसिटी का जो कि परपेंडिकुलर है किसके, आर वेक्टर के, यही रिस्पॉन्सिबल है यहाँ पर ओमेगा के लिए। इन सब चीजों के लिए हम डिस्कस करेंगे। क्लियर हुआ? तो ये चीज आपको समझ में आ गई होगी, थोड़ा बहुत फील तो आ ही गया होगा इस चीज का कि we omega और आर में क्या रिलेशन होता है, ठीक है। अगर we constant है तो यहाँ पर आर बढ़ने पर ओमेगा क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। क्लियर? और यहाँ पर जो वेलोसिटी है सर्कुलर मोशन के लिए कौन से रिस्पॉन्सिबल है, जो 90 डिग्री पर है, किससे, आर वेक्टर से, यानी कि ये परपेंडिकुलर वेलोसिटी रिस्पॉन्सिबल होगी। क्लियर हुआ ये चीज? चलिए आगे बढ़ते हैं। एक नोट है हमारे पास, समझिए क्या है। If particle move in a concentric circle in such a way that they maintain a straight line through the center. यहां पर दो पार्टिकल है और वो कंसेंट्रिक सर्कल में इस तरह से मूव करते हैं कि हमेशा वो एक स्ट्रेट लाइन को फॉलो करते हैं। Then angular speed and time period of these particle will be same. तो उन पार्टिकल्स का टाइम पीरियड और एंगुलर स्पीड सेम रहेगी। समझेंगे वो डिटेल में इस नोट को कि कैसे यहाँ पर इनका टाइम पीरियड सेम है, कैसे इनकी एंगुलर वेलोसिटी सेम है, ठीक है। अभी देखिएगा अगर एंगुलर वेलोसिटी इनकी सेम है, ओमेगा अगर कांस्टेंट है, तो रिलेशन हम जानते हैं v is equals to क्या होता है, r omega. V is equals to क्या होता है, आर ओमेगा. तो एक रिलेशन यहां से कंक्लूड कर सकते हैं कि v directly proportional to क्या हो जाएगा, आर। इसका मतलब ये हुआ कि जो पार्टिकल सेंटर से ज्यादा डिस्टेंस पर है उसकी स्पीड भी क्या होगी, लीनियर स्पीड भी क्या होगी, ज्यादा होगी। क्लियर हुआ? ठीक है, इस नोट को ध्यान रखिएगा, समझते हैं इस नोट को एक एनिमेशन के थ्रू, ठीक है। यहां पर मैंने एक विंड मिल लिया, इसकी जो ब्लेड है या जो विंग है इस पर हम कोई भी दो पॉइंट ले लेते हैं। आपको पता है यहां पर इस फिक्स पॉइंट के अबाउट इस पर लाई करने वाला हर एक पॉइंट एक सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है, हर एक पॉइंट एक सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है। क्लियर? तो यहां पर हम कोई भी दो पॉइंट ले लेते हैं और उन पर स्टडी करते हैं। देखिएगा ये फिक्स पॉइंट, इससे अपन दो पॉइंट ले लेते हैं इस ब्लेड पर, आर वन are to दो डिस्टेंस पे पॉइंट ले लेते हैं, ठीक है? एक पॉइंट ये ले लिया, एक पॉइंट ये ले लिया। इस तरह से दोनों सर्कुलर मोशन कर रहे हैं, कंसेंट्रिक सर्कल में है दोनों। दोनों का जो रेडियस है आर वन are to है, स्पीड दोनों का we one we to है, ठीक है ना? ये तो पता है कि इनका रेडियस डिफरेंट डिफरेंट है, R one R two, V one V two के लिए अभी हम कमेंट करने वाले हैं। वैसे एनिमेशन से समझ में आ गया होगा आपको कि कौन तेज चल रहा है, कौन स्लो चल रहा है, क्लियर? तो कंसेंट्रिक सर्कल जिनमें आर वन are to जिनका यहाँ पर रेडियस है, तो इस तरह से पार्टिकल चलते हैं, उनकी वेलोसिटी we one और we to है। अब एक चीज नोटिस की होगी आपने इस एनिमेशन से कि ये पार्टिकल हमेशा एक स्ट्रेट लाइन को फॉलो कर रहे हैं या एक स्ट्रेट लाइन मेंटेन कर रहे हैं। हमारे नोट में भी यही पॉइंट था कि वो इस तरह से मूव करते हैं कि वो हमेशा एक स्ट्रेट लाइन को मेंटेन करते हैं। इसका मतलब एक दूसरे को अगर वो देखते हैं तो रेस्ट पर नजर आएंगे एक दूसरे से, ठीक है। तो जब पार्टिकल यहां पर आ गए होंगे तो भी एक स्ट्रेट लाइन बनी होगी, यहां पर आ गए होंगे, ये पार्टिकल यहां पर आ गया होगा, दूसरा पार्टिकल यहां पर आ गया होगा तो भी एक स्ट्रेट लाइन बन रही होगी। I think ये चीज क्लियर होगी। इसका मतलब ये हुआ कि उन्होंने एंगल भी सेम ही कवर किया होगा। तो मैं लिख सकता हूं यहां पर क्या दोनों ने सेम एंगल कवर किया, थीटा वन बराबर क्या हो जाएगा थीटा टू, क्या दोनों ने सेम एंगल कवर किया? क्लियर। साथ के साथ आप ये देखिए कि जितने टाइम पे चलना शुरू किए और फाइनली पहुंचे भी दोनों सेम ही टाइम पर। ऐसा तो नहीं है ना कि जल्दी पहुंच गया दूसरा लेट पहुंच गया, तो दोनों के लिए टाइम क्या है यहाँ पर सेम। तो मैं लिख सकता हूं कि दोनों का जो टाइम पीरियड है, यानी कैपिटल टी से आप डिनोट कर सकते हैं कि जो दोनों का टाइम पीरियड है टी वन बराबर किसके है टी टू के, दोनों का टाइम पीरियड यहाँ पर सेम है। याद दिला देता हूं मैं आपको फॉर्मूला ओमेगा का। ओमेगा का फॉर्मूला क्या है, theta by T, theta by T. देखिएगा ध्यान से, मैं बात करूं यहां पर थीटा क्या दोनों का सेम है? यस। टाइम पीरियड क्या दोनों का सेम है? तो ऑब्वियस सी बात है, सीधी सी बात है, यहां पर एक चीज कंक्लूड कर सकते हो आप कि ओमेगा भी दोनों का सेम आ रहा है। देखिए यहां पर फॉर्मूला बोल रहा है थीटा दोनों का सेम, टी दोनों का सेम, तो ओमेगा भी क्या हुआ दोनों का सेम। तो यहां पर इसलिए हमने बोला था नोट के अंदर कि दोनों का जो एंगुलर स्पीड है वो क्या होने वाला है, सेम होने वाला है। क्लियर हुआ, ओमेगा वन बराबर ओमेगा टू। क्लियर। चलिए देखिएगा इस चीज को, यहां पर ओमेगा वन बराबर ओमेगा टू हम ये चीज कंक्लूड कर सकते हैं। और टाइम पीरियड भी दोनों का क्या है सेम, क्योंकि दोनों साइमल्टेनियसली चले और एक ही वक्त पर दोनों वापस अपनी इनिशियल पोजीशन पर आकर पहुंचे। क्लियर। चलिए अब यहां पर एक चीज है जो है डिफरेंट, वो आपको इजीली डायग्राम में दिख भी रही है कि डिस्टेंस सेंटर से सेकंड वाला पार्टिकल है उसकी डिस्टेंस ज्यादा है, फर्स्ट वाले पार्टिकल की डिस्टेंस कम है। R two is greater than R one. तो अगर ऐसा है तो आप एक रिलेशन भी जानते हैं, v is equals to क्या होता है r omega, v is equals to होता है आर ओमेगा। तो यहां पर जो सेम है वो क्या है ओमेगा, दोनों पार्टिकल के लिए ओमेगा क्या है कांस्टेंट। तो क्या यहां से आप बोल सकते हैं कि v directly proportional to r, v directly proportional to r हुआ। इसका मतलब ये हुआ कि जो पार्टिकल जितना दूर उसकी स्पीड भी उतनी ज्यादा। देखिए सो we can say कि यहां पर अगर R2 दूर हुआ तो R2 की स्पीड भी क्या होगी, ज्यादा होगी, तो V2 जो होगा वो ज्यादा होगा किससे, V1 से। I think ये चीज आपको क्लियर हो गया होगा। क्लियर। तो इसको एक रोड के हेल्प से भी हम समझते हैं कि मान के चलिएगा अगर ये एक रोड ही होती तो क्या होता। ये तो आपको समझ में आ गया कि दो पार्टिकल एक कंसेंट्रिक सर्कल में मूव करते हैं, तो ये सिचुएशन यहां पर देखने के लिए मिलने वाली है। मान के चलिए अगर ये रोड होती तो क्या होता, तो देखिएगा अगला एनिमेशन।
जिसमें हमने एक रोड ली है, ठीक है, इस पर दो पॉइंट ले लिए, वन टू, इस तरह से रिवॉल्व हुआ। तो एक चीज समझ में आ गई क्या, यहाँ पर एंगल सेम कवर किया दोनों ने, इन दोनों पॉइंट्स ने, ठीक है। तो यहाँ पर एंगल सेम है, ठीक है, एंगल यहाँ पर सेम है, थीटा वन बराबर थीटा टू। दूसरी चीज, क्या ये दोनों सेम टाइम पर ट्रेवल किया इन्होंने, ये एंगल टाइम सेम रहा इस एंगल को कवर करने के लिए दोनों का, तो टी वन बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पर, टी टू हो जाएगा। आगे देखिएगा, बात करते हैं सरकमफ्रेंस कौन कितना ज्यादा चला। अब देख सकते हैं यहाँ पर आर्क लेंथ है एस टू, यानी कि जो सेकंड वाला का जो आर्क लेंथ है ये ज्यादा है एज कंपेयर टू फर्स्ट, यानी कि S two is greater than S one. इसका मतलब चलना ज्यादा किसको है, सेकंड वाले पार्टिकल को, कम किसको चलना है, वन वाले को। इससे भी फील आ गया होगा, कम चलना है तो लीनियर स्पीड भी इसको कम ही रखनी होगी, क्योंकि टाइम तो सेम ही चाहिए दोनों को। क्लियर हुआ? चलिए, तो यहाँ पर हम जानते हैं, हमने जस्ट अभी एक्सप्लेन किया इस चीज को कि अगर दो पार्टिकल कॉन्सेंट्रिक सर्कल में इस तरह से मूव करते हैं कि हमेशा एक स्ट्रेट लाइन को फॉलो करते हैं, तो उनका ओमेगा क्या होता है, दोनों का सेम। तो दोनों पार्टिकल का अगर ओमेगा सेम है, इसका मतलब रोड का ओमेगा भी सेम ही होगा। पूरी रोड पे जितने भी पार्टिकल है यहाँ पर जो सर्कुलर मोशन कर रहे हैं इस फिक्स्ड पॉइंट के अबाउट, सबका ओमेगा यहाँ पर क्या है, सेम है। पॉइंट क्लियर हुआ? टाइम पीरियड भी सेम है, दोनों साइमल्टेनियसली आए, एक ही टाइम पर आए, ठीक है। बट डिस्टेंस किसकी ज्यादा है, सेकंड वाले की, और फर्स्ट वाले की डिस्टेंस कम है, तो वही रिलेशन है हमारा, उससे हम कंक्लूड कर सकते हैं कि स्पीड भी किसकी ज्यादा होगी, जो ज्यादा दूर होगा, यानी कि सेकंड वाले पार्टिकल की स्पीड क्या होगी, ज्यादा होगी, या फिर सेकंड वाला जो पॉइंट है, रोड का जो एंड पॉइंट है, उसकी स्पीड क्या होगी, ज्यादा होगी। इस तरह से अगर रोड घूमती है तो सर्कुलर मोशन में सबसे ज्यादा स्पीड कौन से वाले पार्टिकल की किस पॉइंट की होगी, इस लास्ट वाले, जो जितना दूर होगा उसकी लीनियर स्पीड उतनी ज्यादा होगी। और पूरी ही रोड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रोटेशन मोशन में भी खूब काम आएगा आपके, ध्यान से याद रखना। अगर इस तरह से कोई रोड घूमती है तो उस पर जितने भी पार्टिकल है सबका ओमेगा क्या होने वाला है, कांस्टेंट होने वाला है। हर एक पार्टिकल का ओमेगा क्या रहेगा, सेम रहेगा, और डिफरेंट क्या रहेगी उनकी लीनियर स्पीड, जो जितना ज्यादा दूर उसकी लीनियर स्पीड उतनी ज्यादा। I think ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा, तो नोट ध्यान से याद रखिएगा, ये इसका एक्सप्लेनेशन हुआ। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं कुछ एग्जाम्पल के लिए, क्वेश्चन के लिए, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास, if the body is moving in a circle of radius r, ठीक, with a constant speed v, कोई बॉडी किसी r radius के सर्कल में किसी कांस्टेंट स्पीड v के साथ चल रही है, तो आपको बताना है इसकी एंगुलर वेलोसिटी क्या होगी। चलिए देखिएगा इसका सॉल्यूशन। तो हम जानते हैं v is equals to होता है हमारे पास r omega या ओमेगा r। Clear? देखिएगा v is equals to, ये रिलेशन आपको याद है, स्केलर फॉर्म में आप आर ओमेगा भी बोल सकते हैं या फिर ओमेगा आर भी बोल सकते हैं, कोई इशू नहीं है, बस वेक्टर फॉर्म में सीक्वेंस ध्यान रखिएगा, ओमेगा क्रॉस आर। क्लियर? तो ये हो जाएगा हमारे पास v is equals to, हम जानते हैं ओमेगा आर. क्लियर? हमको क्या पता करना है यहाँ पर, एंगुलर वेलोसिटी, जिसको रिप्रेजेंट करते हैं आप ओमेगा के साथ, तो ओमेगा is equals to हो जाएगा v by are. क्या ये ऑप्शन नजर आ रहा है? यस, सी ऑप्शन में नजर आ रहा है, तो यही हमारे पास आंसर होगा v upon are, जब यहाँ पर कांस्टेंट स्पीड है और आर इसकी रेडियस है। तो स्टैंडर्ड सा क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा इस तरह से। क्लियर हुआ? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, a particle perform circular motion with 50 RPM, with 50 RPM। समझ में आ गया आरपीएम? लास्ट लेक्चर में आपने देखा था क्या होता था RPM, frequency, yes. Having linear speed 6.28 metre per second, उसके पास लीनियर स्पीड है 6.28 metre per second. Find distance of particle from axis of rotation. Axis of rotation से आपको उस पार्टिकल तक का डिस्टेंस बताना है, जिसे आप रेडियस भी बोल सकते हैं। क्लियर? चलिए देखिएगा सॉल्यूशन। ठीक है, ध्यान रखिएगा डेटा क्या है, 50 आरपीएम तो इसका फ्रीक्वेंसी है और स्पीड है 6.28। एक डायग्राम के थ्रू समझिएगा। देखिए यहाँ पर इस तरह से एक सर्कुलर मोशन होगा, ठीक है, पार्टिकल यहाँ पर होगा, उसके पास एक लीनियर स्पीड भी होगी। यहाँ पर जो लीनियर स्पीड है ये आपको क्वेश्चन में गिवन है क्या? ठीक है, ओमेगा क्वेश्चन में गिवन है क्या? नहीं, फ्रीक्वेंसी गिवन है। तो क्या फ्रीक्वेंसी से ओमेगा अचीव किया जा सकता है? यस, वो भी निकालना सीखेंगे आज हम। ठीक है, ऑलरेडी लास्ट क्लास में से देख लिया था आपने ये। ठीक है, इजी हो जाएगा आपके लिए। तो देखिए जो अपन सबसे पहले गिवन डेटा है वो लिख देते हैं। यहाँ पर जो गिवन है वो लिख देते हैं। गिवन क्या है हमारे पास, सॉरी देखिएगा, गिवन है हमारे पास लीनियर स्पीड, वो है हमारे पास 6.28 मीटर पर सेकेंड। उसके बाद गिवन है आपको फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी हमारे पास 50 आरपीएम। क्लियर? और आपसे पूछा गया है यहाँ पर radius, distance from the centre, centre से उस पॉइंट का या उस पार्टिकल का डिस्टेंस क्या होगा आर के लिए आपसे बोला गया है। क्लियर? तो अगर मैं ओमेगा निकाल दूं तो काम हो जाएगा, क्यों? क्योंकि हम फॉर्मूला जानते हैं v is equals to क्या होता है, ओमेगा आर। तो अगर मुझे यहाँ पर ओमेगा मिल जाए तो मेरे को यहाँ पर आर बताना आसान हो जाएगा। तो चलिए, क्या मुझे फ्रीक्वेंसी गिवन है यहाँ पर, यानी कि नंबर ऑफ, अ, यहाँ पर 50 RPM, number of revolution per minute ये गिवन है मुझे, तो क्या मैं यहाँ पर ओमेगा निकाल सकता हूँ? ठीक है, ध्यान से देखिएगा, ओमेगा निकालने का फॉर्मूला क्या था हमारे पास, थीटा बाई टी, बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ। और थीटा क्या था हमारे पास यहाँ पर, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, जिसको हम बोल सकते थे टू पाई एन, एन था नंबर ऑफ रेवोल्यूशन और टी था उस नंबर ऑफ रेवोल्यूशन में लगने वाला टाइम। ठीक है, तो देखिएगा two pi number of revolution कितने क्वेश्चन में, 50 रेवोल्यूशन, कितने हैं, 50 रेवोल्यूशन। तो यहाँ पर नंबर ऑफ रेवोल्यूशन हो गए 50 डिवाइडेड बाई टाइम, टाइम कितना है यहाँ पर पर मिनट, यानी कि 60 सेकेंड। तो ये लीजिए यहाँ पर ये कन्वर्ट हो गया ओमेगा में, तो ओमेगा आ गया हमारे पास, ये कैंसिल आउट हुआ, तो ये हो जाएगा टेन पाई बाई सिक्स। अब इसकी यूनिट क्या होगी, ये हो जाएगी हमारे पास रेडियन पर सेकेंड। तो this is the angular speed. देखिए इस तरह से हम फ्रीक्वेंसी से यहाँ पर एंगुलर स्पीड निकाल सकते हैं। एक और वे है एंगुलर स्पीड निकालने का, एक रिलेशन और है, याद होगा आपको, omega is equals to two pi F. ठीक है, याद है, omega is equals to two pi F, उससे भी हम निकाल सकते हैं। यहाँ पर फ्रीक्वेंसी का वैल्यू आप पुट कर सकते हैं यहाँ पर 50, तो टू पाई मल्टीप्लाई बाई 50, बस यहाँ पर ये जो मिनट है इसको दिया कन्वर्ट कर देना आप सेकंड में, तो 50 बाई 60, तो सेम ही चीज बन जाती है। ये मैंने बिल्कुल बेसिक से बताया, आप इससे भी कर सकते हैं, दोनों ही करेक्ट है। क्लियर? तो इस तरह से आप फ्रीक्वेंसी से ओमेगा यहाँ पर निकाल सकते हैं। अब तो आसान हो गया हमारे लिए क्वेश्चन, हमको यहाँ पर पता करना है आर। तो देखिएगा इस फॉर्मूला में आप देख सकते हैं आर क्या हो जाएगा, यहाँ से आप बन जाएगा, हम जानते हैं कि v is equals to होता है omega r, this implies that कि जो r होगा ये हो जाएगा हमारे पास v by omega. Clear, value put कर दीजिए। V का वैल्यू कितना है क्वेश्चन में, 6.28, 6.28 डिवाइडेड बाय ओमेगा। ओमेगा कितना आया, 10 पाई बाई सिक्स, 10 और ये पाई, अब समझ चुके होंगे 6.28 क्यों दे रखा है, क्योंकि पाई का वैल्यू अगर मैं 3.14 रखूँगा तो मेरे लिए आसान हो जाएगी कैलकुलेशन। तो लीजिए मैंने पाई का वैल्यू रख दिया यहाँ पर 3.14 डिवाइडेड बाई 6, 6 ऊपर चला जाएगा। लीजिए ये कैंसिल आउट हुआ 2 टाइम्स, तो ये हो गया हमारे पास 12 बाई 10, ये हो गया हमारे पास 12 बाई 10 जो कि आया 1.2 मीटर। तो ये आ गया हमारे पास डिस्टेंस सेंटर से पार्टिकल यानी कि रेडियस आ गया हमारे पास 1.2 मीटर। तो इस क्वेश्चन में आपको क्या समझ में आया कि अगर इस तरह से आपको फ्रीक्वेंसी गिवन है तो आप या तो ये वाला फॉर्मूला यूज करें या फिर बिल्कुल बेसिक यूज करें ये वाला फॉर्मूला। इसकी हेल्प से आप ओमेगा यहाँ पर निकाल सकते हैं। जब ओमेगा आ जाएगा, v आपको गिवन है क्वेश्चन में, लीनियर स्पीड v आपको क्वेश्चन में गिवन है, तो आप यहाँ पर इजीली r बता सकते हैं। I think ये चीज समझ में आ गई होगी। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the value of linear velocity? Linear velocity बोले तो v vector, इसकी वैल्यू आपसे पूछी गई है कि लीनियर वेलोसिटी की क्या वैल्यू होगी अगर ओमेगा वेक्टर आपको दे रखा है वेक्टर फॉर्म में, आर वेक्टर आपको दे रखा है, ये भी वेक्टर फॉर्म में आपको दे रखा है। अब क्लियर हो गया होगा बिल्कुल, मैंने आपको बोला था वेक्टर फॉर्म याद रखो, तो बस वो यही काम आने वाला है। क्या है हमारे पास फॉर्मूला? V vector. देखिए इसका सॉल्यूशन देखते हैं अपन, देखिएगा फॉर्मूला क्या है हमारे पास, v vector is equals to omega vector cross r vector. ठीक है, डिटरमिनेंट मेथड याद आया आपको, सॉल्व कर सकते हैं आप इस तरह इसको। देखिएगा लिख देते हैं अपन यहाँ पर, इस तरह से बनाते हैं। यहाँ होगा हमारे पास I cap, J cap, K cap, cross product तो सबको आता होगा ना, ठीक है ना, ओमेगा क्रॉस आर, कुछ इस तरह से कर सकते हैं अपन सॉल्व। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले अपन यहाँ पर ओमेगा लिखते हैं, तो ओमेगा के कोएफिशिएंट क्या है यहाँ पर देखिएगा, थ्री माइनस फोर वन। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर आर वेक्टर के लिए, तो आर वेक्टर के कोएफिशिएंट यहाँ पर लिख देते हैं फाइव माइनस सिक्स प्लस का सिक्स। ठीक है, अब चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले आई कैप के कोएफिशिएंट के लिए बात करते हैं, तो यहाँ से जो we vector आएगा कुछ इस तरह से आएगा, आई कैप, देखिएगा यहाँ पर इसको इसको मल्टीप्लाई करते हैं, ये मेथड तो सबको आता होगा इस तरह से कुछ, तो हो जाएगा minus four multiply by six, तो हो जाएगा माइनस का twenty four minus minus six multiply by one, यानी कि माइनस का सिक्स माइनस माइनस प्लस, तो हो जाएगा प्लस का सिक्स। ये हो गया आई कैप के कोएफिशिएंट। अब बात करते हैं जे कैप के कोएफिशिएंट, तो माइनस का जे कैप। ठीक है, तो देखिए जे कैप के कोएफिशिएंट के लिए बात कर लेते हैं। अब इस कंडीशन में आपको क्या करना है, यहाँ पर थ्री और सिक्स का मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करना है यहाँ पर तो सिक्स इंटू थ्री ये हो गया हमारे पास एटीन उसके बाद ये हो जाएगा माइनस फाइव इंटू वन यानी कि फाइव इस तरह से। क्लियर उसके बाद बात करते हैं हम के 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 कॉफिशिएंट के लिए तो प्लस का के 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 कॉफिशिएंट क्या होने वाले हैं? इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए इस तरह से। तो six minus six into three ये हो जाएगा माइनस एटीन उसके बाद आने वाला minus minus five five into minus four कितना हो जाएगा? माइनस ट्वेंटी तो माइनस ट्वेंटी है तो ये माइनस माइनस प्लस तो प्लस का ट्वेंटी तो इस तरह से हमने आपकी कैलकुलेशन की। चलिए सॉल्व कर लीजिए इसको तो आपको मिल जाएगा यहाँ पर वी वेक्टर क्या मिला? ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी फोर प्लस का सिक्स ये हो जाएगा हमारे पास माइनस का एटीन आई के क्लियर उसके बाद आएगा माइनस में, ये हो जाएगा एटीन माइनस फाइव थर्टीन तो हो जाएगा थर्टीन जे के क्लियर उसके बाद यहाँ कितना बचा? प्लस का टू तो हो जाएगा प्लस का टू के के तो इस तरह से इजी कैलकुलेशन है। आप सबको ये मेथड याद होगा, ठीक है? तो इस तरह से अपन क्रॉस प्रोडक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से क्वेश्चन देखते समझ में आ जाएगा। ऐसा कोई ज़्यादा है नहीं कि आपको यहाँ पर थोड़ा सा टेंशन में आ जाए। बहुत ईजी हुआ। ओमेगा वेक्टर दे रखा है आर वेक्टर दे रखा है वी वेक्टर के लिए बात की जा रही है। तो आसान हो जाएगा हमारे लिए V vector is to omega cross R इसलिए मैंने आपको बोला था सीक्वेंस अच्छे से याद रखिएगा। आर क्रॉस ओमेगा कर देते तो आपका क्वेश्चन गलत हो जाता। तो इसलिए याद रखिएगा ओमेगा क्रॉस आर तो इस तरह से अपन ये क्वेश्चन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैच कीजिए। Minus eighteen i cap minus thirteen j cap plus two k cap यानी कि बी वाला ऑप्शन करेक्ट हुआ। I think समझ में आया? चलिए आगे बढ़े। ठीक है, अगला question the length of second hand in watch is one centimetre watch के अंदर जो सेकंड हैंड है, उसकी लेंथ है हमारे पास one centimetre clear the change in velocity of its tip in 15 second tip ये जो सेकंड हैंड होता है, उसकी जो टिप यानी कि जो लास्ट वाला पॉइंट है, उसमें आपको बतानी है चेंज इन वेलोसिटी क्या होगी 15 सेकंड के अंदर। डायग्राम बना के समझते हैं। देखिएगा। इस तरह से लेट सपोज़ नीडल यहाँ पर है अभी सेकंड हैंड का नीडल यहाँ पर है कुछ, देखिएगा, कुछ यहाँ पर है। 15 सेकंड बाद ये जो टिप है, ये जो टिप है, ये कहाँ पर आ जाएगा? यहाँ पर आ जाएगा कुछ इस तरह से। क्लियर हुआ? तो आपको पता है यहाँ पर कि जो सेकंड हैंड होता है, उसके टिप के पास जो स्पीड होगी, लीनियर स्पीड, वो कांस्टेंट होगी। एंगुलर भी कांस्टेंट होती है, लीनियर भी कांस्टेंट होती है उसकी, ठीक है, क्योंकि पॉइंट तो फिक्स है। ओमेगा आपने कैलकुलेट किया था लास्ट क्लास में, फिक्स आया था, ठीक है, तो वी भी क्या आने वाला है यहाँ पर फिक्स, क्योंकि आर भी क्या है फिक्स, ठीक है, लेकिन वो कितना होता है वो हम अभी नहीं जानते। तो लेट सपोज़ मान लेता हूँ मैं यहाँ पर, लेट सपोज़ हम ये मान लेते हैं, देखिएगा, हम ये मान लेते हैं कि यहाँ पर इसकी जो स्पीड है वो v है, इसकी जो स्पीड है वो v है। देखिए एक सेकेंड, ये लीजिए, इसके पास जो स्पीड है वो कितनी है, v। Tip के पास एक स्पीड होगी v, clockwise sense में चलती है टिप। उसके बाद ये यहाँ पर जब टिप आ जाएगी 15 सेकंड के बाद, तो इसके पास स्पीड क्या होगी, टिप टेंजेंशियली होगी कुछ इस तरह से। क्या इस तरह से होने वाली है? स्पीड का मैग्नीट्यूड सेम रहेगा, बदलेगा क्या? सिर्फ डायरेक्शन, बदलेगा क्या? सिर्फ डायरेक्शन। समझ में आया? चलिए तो क्वेश्चन में बोला हुआ है, चलिए तो क्वेश्चन में बोला हुआ है चेंज इन वेलोसिटी। तो चेंज इन वेलोसिटी याद दिला देता हूं मैं आपको, चेंज इन वेलोसिटी इसे अपन बोल सकते हैं डेल्टा वी वेक्टर। ये आपने ऑलरेडी काइनेमेटिक्स के अंदर कर रखा है वैसे। इसे बोलेंगे अपन final velocity vector minus initial velocity vector. याद आया? तो अगर इसको मैं सॉल्व करता हूं तो मुझे वेक्टर फॉर्म में आंसर मिलेगा, लेकिन यहाँ पर तो सिर्फ मैग्नीट्यूड दे रखा है ऑप्शन में, तो आप ऑप्शन देख के भी यहाँ पर बता सकते हैं कि कहीं ना कहीं मुझे मैग्नीट्यूड ही कैलकुलेट करना है, तो मैं इसका मैग्नीट्यूड पता कर लेता हूँ, ठीक है ना। इसका मैं मैग्नीट्यूड यहाँ पर पता कर लेता हूँ, ठीक है। तो डायग्राम से क्लियर हो गया हो गया होगा आपको कि यहाँ पर दो वेक्टर है, <clears throat> दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है। अगर मैं आपसे पूछूं दोनों के बीच का एंगल कितना है, तो देखिए दोनों के बीच का एंगल, इस वेक्टर को आप एक्सटेंड कर दीजिए, समझ में आ जाएगा क्लियरली कितना एंगल है दोनों वेक्टर के बीच का, 90 डिग्री का एंगल है। सॉरी, तो यहाँ पर जो एंगल है दोनों के बीच का कितना है, 90 डिग्री का एंगल है। क्लियर? ये देखिए इस तरह से। चलिए <clears throat> देखिएगा, अब एक फॉर्मूला आपको याद आ रहा होगा, क्या फॉर्मूला है देखिएगा, दो वेक्टर जिनका मैग्नीट्यूड होता है सेम, दोनों को अगर मुझे सब्ट्रैक्शन उनका करना होता है तो क्या एक शॉर्ट फॉर्मूला था वेक्टर के अंदर, two v sine theta by two. Yes, दो वेक्टर जिनका मैग्नीट्यूड सेम है, अगर मुझे सब्ट्रैक्शन करना है तो उनके जो मैग्नीट्यूड का फॉर्मूला है, रिजल्टेंट के मैग्नीट्यूड का फॉर्मूला, वो होता है two v sine theta by two, two v sine theta by two. याद आ गया? क्लियर? तो यहां पर आप देख सकते हैं इन दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल कितना है, 90 डिग्री, तो आपको थीटा का वैल्यू मिल गया, आपको थीटा का वैल्यू मिल गया। तो देखिए कितना हो गया, ये हो गया two v sine 90 degree divided by two, यानी कि साइन 45 डिग्री, साइन 45 का वैल्यू कितना होता है यहाँ पर, one by root two, one by root two. Clear? One by root two. तो देखिए, तो यहां से जो डेल्टा वी वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड आया, चेंज इन वेलोसिटी वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड आ रहा है वो कितना आ रहा है, वो आ रहा है हमारे पास two v multiply by one by root two, जिसे अपन कितना बोल सकते हैं, under root two v. I think ये तो बहुत सी बार आ चुका है काइनेमेटिक्स में, आपने पहले भी देखा हुआ है किस तरह से दो वेक्टर अगर परपेंडिकुलर होते हैं, दोनों का मुझे सब्ट्रैक्शन करना होता है, रिजल्टेंट निकालना होता है, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होता है, तो आता है कितना, under root two v. Resultant बहुतों को याद भी होगा। क्लियर? तो अंडर रूट टू we हो गया, बट ये तो आंसर नहीं है, इसका मतलब कहीं ना कहीं अपने को वी को भी सॉल्व करना पड़ेगा। क्लियर? तो ये तो समझ में आ गया सबको, ठीक है। अब सॉल्व करते हैं इसके मैग्नीट्यूड के लिए, वी के मैग्नीट्यूड के लिए। तो देखिएगा Uh, मैं आपको रिलेशन याद दिला देता हूँ। इस सेकंड हैंड पर हमने एक क्वेश्चन किया था। क्वेश्चन था कि find the angular speed of second hand. उसके लिए अपन ने रिलेशन यूज किया था v is equals to omega r. तो यहाँ पर जो ओमेगा था उसमें हमने निकाला था, याद है, omega two pi n by T. Yes, तो ओमेगा होता था वो होता था two pi n by T, theta by T को हम लिख सकते हैं two pi n by T multiply by radius. कैसे निकाला था याद कीजिए, हमने एक रेवोल्यूशन के लिए बात की थी और वहाँ पर जो टाइम लगा था वो लगा था 60 सेकेंड। बहुतों को रिजल्ट याद भी होगा, नहीं याद तो हम यहाँ से देख लीजिए, बिल्कुल बेसिक्स है। तो ये हो जाएगा टू पाई एन का वैल्यू कितना, वन डिवाइडेड बाई टाइम कितना लगने वाला है यहाँ पर एक रेवोल्यूशन को कंप्लीट करने में, 60 सेकेंड। किसको, सेकंड हैंड के नीडल को, क्लियर, या सेकंड हैंड को, multiply by R. Are, R का वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है, यस, 1 सेंटीमीटर। और ध्यान से देखिए ऑप्शन आपके सेंटीमीटर में है, तो सेंटीमीटर को सेंटीमीटर में रहने दीजिए, तो मल्टीप्लाई बाई 1, क्लियर। इसको सॉल्व करेंगे तो कितना है, पाई बाई थर्टी, और यही तो था, आपको पता है सेकंड हैंड का सबसे ज्यादा एंगुलर स्पीड आता था, वो आता था pi by thirty radian per second, याद आया? तो आप डायरेक्ट भी लिख सकते थे और नहीं आप तो इस तरह से आप बेसिक से भी कर सकते हैं, ठीक। तो ये हो गया हमारे पास कितना, pi by thirty multiply by one, तो वन से ठीक है, तो पाई बाई थर्टी हो जाएगा। बात करें यूनिट की, तो v का यूनिट मीटर पर सेकंड नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे, सेंटीमीटर पर सेकंड, क्योंकि अपन ने यहाँ पर r को किसमें लिया है, सेंटीमीटर में, तो pi by thirty centimetre per second. Clear हुआ? तो this is the linear speed. किसका लीनियर स्पीड आया, इस टिप का, इस टिप का। समझ में आ गया होगा ये चीज। चलिए अब इस लीनियर स्पीड को आप पुट कर दीजिए यहाँ पर इस फॉर्मूला, इसमें रिजल्ट में हमने जो रिजल्ट निकाला था चेंज इन वेलोसिटी का, वो कितना आया था, अंडर रूट टू वी। इधर लिख देता हूं, लीजिए। तो चेंज इन वेलोसिटी का जो मैग्नीट्यूड आया था वो कितना आया था, अंडर रूट टू वी, और वी का वैल्यू हमने पता कर लिया, सेकंड हैंड की जो टिप है उसके स्पीड हमने पता कर ली पाई बाई थर्टी, तो ये हो जाएगा under root two multiply by pi by thirty, pi by thirty, ये हो जाएगा हमारे पास change velocity centimetre per second, centimetre per second. Clear हुआ? तो ये ऑप्शन कहाँ नजर आ रहा है हमको, यस, डी वाला ऑप्शन हमको ये नजर आ रहा है, root two pi upon thirty centimetre per second. तो इस तरह से हम यहाँ पर कैलकुलेट कर सकते हैं चेंज इन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड। ऑप्शन देख के हमको ये समझ में आया क्या मैग्नीट्यूड चाहिए था। क्लियर हो गया? तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये क्या है, आपको याद होना चाहिए काइनेमेटिक्स में अपन ने ऑलरेडी यूज भी कर रखा है, दो वेक्टर जिनका मैग्नीट्यूड सेम होता है उनका अगर मुझे रिजल्टेंट निकालना होता है, सब्ट्रैक्शन करना होता है, तो ये फॉर्मूला यूज होना चाहिए two v sine theta by two. यहाँ पर थीटा 90 डिग्री है, दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल, दोनों एक दूसरे से परपेंडिकुलर है, दोनों के बीच का एंगल कितना है 90 डिग्री, तो यहाँ पर ये आ गया साइन 45 डिग्री।
तो two v sine forty five sine forty five कितना? One by root two root two v. Yes, result याद रखिएगा, एग्जाम में टाइम बचने वाला है इससे, ठीक है। तो under root two v, this is the change in velocity when two vectors are perpendicular to each other, और दोनों का मैग्नीट्यूड होगा सेम। उसके बाद बात करते हैं लीनियर स्पीड के लिए, क्योंकि वी हमको जानना था, तो लीनियर स्पीड के लिए v is equals to omega लिख दिया। ओमेगा किसका? नीडल का या फिर उस हैंड का, वो हमने निकाल लिया two pi n by T से। स्टैंडर्ड रिजल्ट था pi by thirty, multiply by r, r जैसे हमको यहाँ पर बताती वन, तो वन से मल्टीप्लाई कर दिया, वी आ गया। वी को हमने यहाँ पर पुट कर दिया तो हमको क्या मिल गया? चेंज इन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड। इस तरह से क्वेश्चन कंप्लीट होता है। आप थिंक आपको समझ में आ गया होगा। क्लियर? आगे बढ़ा जाए, ठीक है, देखिएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर the second hand of a watch has six centimetre length. यहाँ पर जो सेकंड हैंड है उसकी जो, अ, लेंथ है वो है सिक्स सेंटीमीटर, ये आपको क्वेश्चन में गिवन है। The speed of tip, the speed of its tip and magnitude of difference in velocities of it tip at any perpendicular position will be respectively. I think ये देखा देखा सा क्वेश्चन लगा, जस्ट इसके पहले क्वेश्चन क्या था उसकी जैसा ही ये क्वेश्चन है, ठीक है ना। इसमें आपको ऑलरेडी बोल दिया क्वेश्चन के अंदर कि magnitude of difference in velocities, delta V का मैग्नीट्यूड आपको बताना है, ठीक है। लेंथ यहाँ पर निडल की बदल चुकी है और अभी भी टिप की बात हो रही है और दो परपेंडिकुलर पोजीशन पर, तो 15 सेकंड पर ही दो परपेंडिकुलर पोजीशन बनी थी, कुछ इस तरह से आप डायग्राम में देख सकते हैं यहाँ पर। क्लियर? तो यहाँ पर लेट सपोज एक ये रहा, एक ये रहा, क्लियर, दोनों परपेंडिकुलर पोजीशन है यहाँ पर, ठीक है। तो देखा जाए तो मैग्नीट्यूड क्या रहता है टिप का, सेम अभी जस्ट हमने देखा था। तो हम इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं बहुत ईजी वे में कि अगर मुझे चेंज इन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड निकालना है, चेंज इन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड निकालना है, तो वो आया था हमारे पास two v sine theta by two, और थीटा कितना था यहाँ पर, दो वेक्टर्स के बीच का एंगल, इस वेक्टर को मैं शिफ्ट कर देता हूँ यहाँ पर, तो देखिए एंगल कितना बना 90 डिग्री। इस वेक्टर को मैं शिफ्ट कर देता हूँ यहाँ पर, तो एंगल कितना बना 90 डिग्री, तो दोनों बीच का एंगल कितना है, वेक्टर्स के बीच का एंगल 90 डिग्री, तो ये हो जाएगा हमारे पास two v sine 90 degree by two, यानी कि साइन 45 डिग्री, और साइन 45 कितना होता था वन बाई रूट टू, तो हो जाएगा two v multiply by one by root two, यानी कि रूट टू we. और मैंने आपको बोला भी था इसको याद करने के लिए, देखिए इस तरह से बार बार यूज आ जाता है। तो ये हो जाएगा हमारे पास अंडर रूट टू। क्लियर, ये तो समझ में आ गया होगा आपको। बस वी निकालने वाली बात थी, तो v के लिए हमने यूज किया formula v is equals to omega r, जहां पर ओमेगा है उस सेकंड हैंड का एंगुलर स्पीड और r है उस टिप तक के पॉइंट के डिस्टेंस, ताकि हम उस पॉइंट का, उस टिप वाले लास्ट पॉइंट का लीनियर स्पीड v यहां पर बता सके। ठीक है, तो सेकंड हैंड का यहां पर आपको पता होना चाहिए लीनियर, अ, एंगुलर वेलोसिटी कितना होता है ओमेगा, यहां पर होता है पाई बाई थर्टी। मैंने डायरेक्ट लिख दिया, समझ में तो आया सबको कैसे लिखा ये, two pi n by T, n का वैल्यू अगर वन पुट किया, टी का वैल्यू यहां पर मैंने सिक्सटी पुट किया, तो यही रिजल्ट निकल के आता है। मल्टीप्लाई बाई आर, आर कितना है यहाँ पर सिक्स, फिर से यहाँ पर सेंटीमीटर में लिख के चलता हूँ, ठीक है ना, तो सिक्स सेंटीमीटर हो गया, तो ये हो गया हमारे पास सेंटीमीटर और पर सेकंड, क्योंकि यहाँ पर स्पीड के बारे में बात हो रही है। क्लियर, तो ये हो गया हमारे पास लीनियर स्पीड जो आया, यह आया यहाँ पर पाई बाई फाइव।
centimetre per second ठीक है, आप इसे चाहे तो मीटर में भी कन्वर्ट सकते हैं बाय मल्टीप्लाई टेन की power minus two metre per second clear हो गया ये चीज़? चलिए, अब बात करते हैं यहाँ पर चेंज इन वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड के बारे में। Magnitude in the difference of velocities of the tip clear वो कितना है? Under root two v v आ चुका है। I think answer भी आ ही गया होगा हमारे पास। तो लीजिए यहाँ पर ये आंसर आ चुका है। अंडर रूट टू और वी का वैल्यू हमने पता कर लिया, कितना आया? Pi divided by five centimetre per second clear हुआ? तो यही हमारे पास इसका आंसर होगा। ठीक है? I think ये क्लियर हो गया होगा आपको। इस तरह के क्वेश्चन अगर आते हैं तो आप कर सकते हैं। ठीक है? कुछ स्टैंडर्ड रिज़ल्ट से ध्यान रखिएगा। पहला स्टैंडर्ड रिजल्ट्स अगर इस तरह से आपको दो वेक्टर देखने के लिए मिलते हैं, जिनके बीच का एंगल 90 डिग्री हो, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम हो तो अगर उनको सब्ट्रैक्शन करना है तो under root two v resultant आता है। कुछ इस तरह से ये वाला पोर्शन आप ध्यान रखिएगा। ठीक है? उसके बाद v is to omega इस रिलेशन से अपन किसी भी पॉइंट पर, इस निडल के किसी भी पॉइंट पर स्पीड निकाल सकते हैं लीनियर वाली। ये भी क्लियर हो गया। ठीक है। चलिए, उसके बाद यहाँ तक ये समझ में आया। ठीक है तो आज के लिए इतना ही। ठीक है thank you.